बीधान सबक शित्र भर्मोर के अंतरगत आने वाली ग्राम पंचायत बलोट के कुछ गाउं के लोगों के लिए एक नाला परेशानियों का सबब बन चुका है वहां के लोगों का कहना है कि जब भीकशेतर में हल्की वारिस होती है तो इस नाले का जल स्थर बढ़ जता है और इस नाले के लोगों को डिपों का रासन घरों तक पहुंचाना मुश्किल हो गया है परधान का कहना है कि इन गाउं से हर रोज के स्कूली बच्चे इस नाले पर पुल ना होने के कारण कई किलो मिटर लंबे जंगली रास्ते को तेकर स्कूल पहुंच रहे हैं परधान का कहना है कि इस नाले पर पुल बनाने की मांग वो पिछले कई वरसों से कर रहे हैं लेकिन किसी भी सरकार ने आज तक यहां पुल बनाने की जहमत नहीं उठाई है। उन्होंने सरकार से मांगी है कि जल्द से जल्द सनाले पर एक पुल का निर्मान किया जाए ताकि करीब आदा दर्जिन गाउं के लोगों को इसका लाम मिल सके। नमस्काय सात्यों मैं देवराय परदान गराम पंचायद बलोट विकास करण मैला तासिद्वाज जला जमबा हिमाचर परदेश का रहने वाला हूँ मैं एक वाफिर से प्रेस के मात्यम से हिमाचर सरकार को जगाना चाहता हूँ और आज कल जो विधान सावा के एलेक्शन जै हुए हैं कि हम नेता होगा कौन हर एक लोगों के दिल में यही दूविदा है कि हमारा नेता कौन होगा पहले दो नेता हुआ करते थे दो पार्टी के तो लोग जो है अपने अपना की नारा लिये होते थे लेकिन आज ही कोई पता नहीं चल रहा कि नेता कौन है तो बड़ी अच्छी बात है चलो कोई बाहने नेता तो बड़े हैं लेकिन जहां तक मेरी पंचायद क्षेतर बलोट का सवाल है इसमें काफी गौओं जो मेरी पंचायद के आते हैं इस खड के इच पेट में जहां अलमी से होकर के गरापंचायद खुंदेल और बलोट को टच करती हुई इस खड़ने लोगों का जीना हराम कर दिया है अलमी और कलाउस गेड़ खिडकल कनहतर गौार्ड थला चनूनू जैसे ये क्षेतर जो ऐसे दुर्गम क्षेतर हैं वहां से बच्चे जो हैं सीनियस केंटरी बतोट के लिए आना उनके लिए बहुत मुस्किल हो चुका है और गुजरना पड़ रहा है और जब यहां के लोग बिमार हो जाएं तो उनके लिए तो एक बहुत ही मुशिबत का सामना करना पड़े इसके बारे मैं मैं किई बार जो है परसासन जीला परसासन को भी और सरकार को भी आवगत करवा चुका हूँ और एक बार फिससे मैं करना चाहता हूँ कि अगर मेरे कहने पर कोई सक है आपको तो इस वक्त जो है आप जिला से किसी उस सरीया अधिकारी के नेतरतों में एक टीम भेज करके इस खितर का दौरा करें कि कैसे लोग जो है किस रास्ते से आ रहे हैं और सचाई क्या है इसमें तो मैं ज्यादा ना ब जिन्दगी कुछ चैन्स से जी सकें नहीं तो जो लोग घर से बतोट आते हैं और बतोट से घर जाने वाले जो लोग होते हैं वो अपने आपको यह नहीं समुझते हैं कि हमें बापस घर जिन्दा पहुंच पाउंगा क्योंकि पानी कभी भी बढ़ जाता है और कभी भी